तो देश की बात वित राजुकुमार में आपका स्वागत है, मैं संगीता, फिर से आपके पास आई हूँ ब्यूटी टिप्स लेकर, इस बार ना निम्बू है ना हल्दी है, इस बार बेशन का है, बेशन का परियोग बताऊंगी, और इसके फायदे भी बताऊंगी, और घल्दी, दही है, बेशन और दही का परियोग करना है, अपने चेहरे पे गलो लाने का, कि मैं तरह तरह की वीडियो इसलिए ला रही हूं कि कभी कभी कोई चीज घर में ना हो तो आप लोग सोचिएगा कि यह ना है तो आप कैसे करें इसलिए मैं हर तरह की वीडियो ला रही हूं ताकि आपको घरेली नक्सिव आजवाने में आपको कोई दिक्कत ना हो क्यूंकि एक चीज नहों हो दूसरा चीज तो रहता है फिर एक चीज नहों हो तीसरा रहता है पर हमारे कीचन में हर एक तरह की ऐसी है जिससे हम लगाकर अपने चेहरे पर गुलो ला सकते हैं कि यह थोड़ा सा बेसं हम लेंगे और इसमें दही यूं मिक्स करेंगे इस तरह से हम मिक्स करेंगे इस तरह से हम दही और वेशन को मिक्स करेंगे इस पूरी तरह अच्छी तरह से इसे हम मिक्स करेंगे और इसमें एक अच्छी बात यह है दोस्तों यह अपके टाइम के ऊपर है आप इससे एक मिनट रखें दो मिनट रखें तीन मिनट रखें आपकी इच्छा पर हां जितना देर रखिएगा उत्मास ज्यादा फाइदे इस वार मैं अपने हाथों पर लगा के नहीं अपने च देखिए दोस्तों मैंने शिशा ले आया है और इस तरह से आप अपने चेहरे पर लगाएंगे इस तरह से होत स्वावधानी से लगाएंगे इस तरह से हम लगाएंगे इससे लगाने से हलकी इची होगी और इसका ये फाइदा है कि आपको फेसियल कराने की जरूत ना परेंगी इस तरह से हमें मसाज करते रहना है इस तरह से क्या होगा आपका चेहरा बहुत ज्यादा सॉफ्ट होगा और प्राकिर्तिक जो चमक है चेहरे की वह खोयाएगा भी नहीं इस तरह से आप लगता ऐसे आपकी इच्छान उसार है पर अगर दो मिनुट से ज्यादा ही करें तो ज्यादा देखिए इसमें कैसे काला पन निकल रहा है देखें तो बेसंतुरा काला पन आया है यह देखिए आपको दिख रहा होगा अगर इसे आप सूखने देना चाहते हैं तो सूखने भी दें अगर आपके पास टाइम नहों तो इसे वास कर लें दोस्तों मैंने अपना फेस वास कर लिया है और आप ऐसे लगा कर दोस्त कर शकते हैं अगर आपके पास टाइम नहों पालर जाने की और अर्जेंट में सादी में जाना है पार्टी में जाना है वर्टी या किसी भी परकार के तेवार में या और कहीं भी आपको जाना है तो कब पैसे में और जल्दी में ही अपने चेहरे पे चमक ला सकते हैं और पालर जाने की जरुवत नहीं है चलिए अगला पीटिटिस दूसरे में बाबाई